तो डियर हमारे कुछ व्यूअर्स हैं जिनका सवाल आ रहा है। सवाल ये है कि सर BCECE LE का जो मॉपअप काउंसलिंग होगा, जिसका डेट सीट जो है आपका नवंबर में आने वाला है, तो सर उसमें हमारा हम कॉलेज कैसे मिलेगा, हमें कॉलेज कैसे मिलेगा? उनका इस मेनली ये सवाल था कि सर मान लीजिए कि मैं Sc category से बिलोंग करता हूँ और Sc category में सीट खाली रहता है, कोई स्टूडेंट वहाँ पे एडमिशन नहीं करवाता है, चाहे कोई भी ब्रांच हो, तो क्या उस सीट पे मुझे मिलेगा? डेफिनेटली डियर, अगर आप Sc category से बिलोंग करते हैं, कोई नहीं जाता है Sc category का स्टूडेंट एडमिशन करवाने, तो आपको कॉलेज मिलेगा। बट अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं, मतलब जनरल कैटेगरी हैं या अदर देन Sc category हैं, और आप सोच रहे हैं कि Sc category का जो सीट खाली है उस पर हमारा एडमिशन हो जाए, तो ये संभव नहीं है। वो सीट खाली रह जाएगा लेकिन आपको नहीं दिया जाएगा। आप जिस कैटेगरी के हैं उस कैटेगरी में सीट खाली रहेगा तभी आपको कॉलेज मिलेगा, अदरवाइज़ नहीं मिलेगा। अगर आप जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं, आप सोचिएगा कि बीसी कैटेगरी या ईबीसी कैटेगरी या एससी या, या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जाकर जो है सीट ले लें, संभव नहीं है। आप जिस कैटेगरी को अप्लाई करते समय डाले हैं वही कैटेगरी से आपको जो है कॉलेज मिलने वाला है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। I hope कि अब इस तरीके का सवाल आपके माइंड में नहीं होगा।